अगर आप चाहते हो दीवारों को कलर करने के बाद उसकी फिनिशिंग अच्छी दिखाई दे तो इसके लिए जरूरी होती है putty. ये जो putty होती है इसकी वजह से आपके दीवारों के ऊपर जो कलर किया जाता है उसे अच्छी फिनिशिंग मिलने में मदद मिलती है। पर ये सभी चीजें तब पॉसिबल होती है जब आप सही तरीके से अपने दीवारों को putty करते हो। putty करते समय अगर आपने कुछ गलतियां कर दी तो इसकी वजह से आगे चल के कलर की पपड़ियां निकलना शुरू हो सकती है। तो ऐसा न हो, इसके लिए आपको सही तरीके से putty लगवानी जरूरी होती है। तो यही हम आज के वीडियो में जानेंगे कि स्टेप बाय स्टेप आपको दीवारों को किस तरह से putty करनी है और दीवारों को putty करने के क्या फायदे होते हैं। और वीडियो का जो एंड पार्ट है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसमें कि हम ये जानेंगे कि वो कौन सी गलतियां है जो कि आपको putty लगवाते समय बिल्कुल भी नहीं करनी है। तो इसीलिए वीडियो को पूरा जरूर देखें। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि putty लगवाने के क्या फायदे होते हैं। putty करवाने का पहला फायदा तो ये होता है कि आपके दीवारों के ऊपर आपको एक स्मूथ फिनिश मिल पाती है। जब भी हम प्लास्टर करते हैं, ऐसे समय में प्लास्टर करते समय कुछ अंडुलेशंस या फिर उबड़ खाबड़ या फिर थोड़ी बहुत खुरदुरी सतह छूट जाती है। जब हम putty करते हैं ऐसे वक्त में आपकी दीवार को एक प्रॉपर फिनिशिंग मिलती है, लाइन लेवल मिलती है, जिसकी वजह से कलर करना आसान होता है। साथ में जब आप इसके ऊपर कलर करते हो तो कलर की फिनिशिंग अच्छी दिखाई देती है। putty करवाने का अगला फायदा यह होता है कि इसकी वजह से पेंट का कंजम्पशन बहुत ही कम होता है, यानी कि कलर की बचत होती है। स्मूथ सरफेस होने के कारण आपको कलर जो है वो कम प्रमाण में लगता है। putty करवाने का अगला फायदा यह होता है कि जो दीवार पे हम कलर करने वाले हैं उस दीवार पे अगर आपने putty की है तो इसकी वजह से कलर को दीवार के ऊपर पकड़ बनाने में मदद मिलती है और आपके दीवार के ऊपर जो छोटे मोटे क्रैक्स होते हैं उन्हें भी कवर करने का काम ये putty करती है। अब जो नई दीवार बनी हुई होती है उसके ऊपर अगर आप putty नहीं करते हो, डायरेक्टली कलर अप्लाई करते हो तो आगे चल के उसके ऊपर आपको ज्यादा प्रमाण में क्रैक दिखाई देते हैं और वहीं पर उस दीवार पे जब आप putty करते हो तो आपको ज्यादा प्रमाण में क्रैक नहीं दिखाई देते हैं। अब ये तो हो गई बात putty के एडवांटेज के बारे में। अब हम जानते हैं कि किस तरह से आप स्टेप बाय स्टेप अपनी दीवार को putty कर सकते हो। यहाँ पर पहला स्टेप आ जाता है, जब भी आप putty करने वाले होते हो ऐसे वक्त में आपको दीवार की सतह को पहले अच्छे से क्लीन कर लेना है। क्लीन यानी कि आपको वहां पर जो सीमेंट के दाग होते हैं उन्हें निकाल लेना है। उसके बाद में धूल जो है उसे साफ कर लेना है। उसके बाद बारी आती है आपके प्राइमर की। अब देखिए प्राइमर का ये जो स्टेप है कुछ लोग स्किप कर देते हैं, परंतु अगर आप अच्छे से काम करवाना चाहते हैं तो आपको पहला एक हाथ प्राइमर अच्छे से देना होगा। जब आपका प्राइमर कंप्लीट हो जाएगा उसके दूसरे दिन आपको जो है putty का फर्स्ट कोट अप्लाई करना है। और जब भी आप putty का फर्स्ट कोट अप्लाई करते हैं तो उसे आपको वर्टिकल डायरेक्शन में अप्लाई करना है। जब आपका फर्स्ट कोट कंप्लीट हो जाता है अच्छे से, उसके बाद में उसे आपको स्क्रब कर लेना है, यानी कि अच्छे से घिसाई उसकी कर लेनी है। उसके बाद बारी आती है सेकंड कोट की। अब सेकंड कोट करते समय भी आपको इस चीज के तरफ ध्यान देना है कि जो आपका कोट होगा वो आपको हॉरिजॉन्टल अप्लाई करना है और बाद में उसे भी वापस से एक बार जो है आपको घिसाई अच्छे से कर लेनी है। जब आप इन putty के दो कोट को कंप्लीट कर देते हैं उसके बाद में बारी आती है वापस से आपके प्राइमर की। तो आपको प्राइमर जो है प्रॉपर तरीके से दे देना है। अब जब भी आप प्राइमर देने वाले होते हो उससे पहले आपको लाइट की मदद से ये चेक कर लेना है कि दीवार पे कहीं अंडुलेशन तो नहीं है, यानी कि अगर आपकी दीवार की सतह ऊपर नीचे है तो उसे आपको अब देखिए, बहुत ज्यादा प्रमाण में अगर आपकी सतह ऊपर नीचे है तो उसके लिए आपकी putty कुछ नहीं कर सकती, उसके लिए आपको प्लास्टर ही अच्छे से करना पड़ता है। अब दोस्तों यहाँ पर आप कहेंगे कि पहले प्राइमर लगाना है, उसके बाद में वापस से दो कोट putty, उसके बाद वापस से प्राइमर, तो इससे खर्च नहीं बढ़ेगा। देखिए दोस्तों, थोड़ा सा खर्च आपका बढ़ेगा, पर यह प्रॉपर तरीका है जिससे कि आपकी putty जो है वो अच्छी दिखेगी और आगे चल के आपको कुछ इस तरह के पपड़िया जो है नहीं निकलेंगी। अब जब आपका प्राइमर खत्म हो जाता है उसके बाद में आप अपने पेंट के हिसाब से दो कोट देने के बाद आपकी दीवार जो है वो फाइनल हो जाती है। तो दोस्तों अगले पॉइंट की तरफ हम बढ़ते हैं जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप इन पॉइंट की तरफ ध्यान नहीं दोगे तो आगे चल के आपकी putty जो है वो पपड़ी पकड़ के नीचे गिर सकती है, जिससे कि आपकी दीवार दिखने में भद्दी दिखेगी और लोग कहेंगे ये क्या किया। तो दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है, जब भी आप putty अप्लाई करते हैं तो ऐसा नहीं कि आपका प्लास्टर खराब है इसका मतलब आप जो है putty के लेयर पे लेयर दे जा रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए दोस्तों। एक सर्टन लिमिट से अगर ज्यादा मोटाई वाली अगर आपकी putty हो जाती है तो ऐसे वक्त में आगे चल के वो पपड़िया पकड़ के नीचे गिर जाएगी। तो इस वजह से आपकी जो putty की थिकनेस होगी वो एक से लेकर दो एम एम तक होनी चाहिए। अब जो अगली चीज है जिसके तरफ आपको खास करके ध्यान देना है, जब भी हम putty को मिक्स करते हैं ऐसे वक्त में आपको खास करके मशीन का इस्तेमाल करना है। अब हाथों से हम putty जो है उसे मिक्स करते हैं, परंतु जितना आप मशीन का इस्तेमाल करेंगे उतने चांसेस होते हैं कि उसमें लम्स यानी कि गांठें जो है वो तैयार नहीं होती है। और जब भी आप putty बना लेते हैं तो जितनी आवश्यकता है उतनी ही बनाइए, डेढ़ घंटे के अंदर आपको putty का इस्तेमाल कर लेना है। अब बात करते हैं अगले पॉइंट की जो कि आ जाता है स्क्रबिंग के रिलेटेड। अब देखिए जितना पॉसिबल हो सकता है उतना अच्छे से सरफेस को स्क्रब करने की कोशिश कीजिए जब भी आप putty लगाते हैं ऐसे समय में। और जब भी आप लाइट लगाकर चेक करते हैं, ये एक प्रॉपर मेथड होती है जिससे कि लाइट लगा के देखा जाता है कि दीवार में कहीं छोटे मोटे अंडुलेशंस है या नहीं। अगर आप इन चीजों का ध्यान रखते हैं तो डेफिनेटली आपकी जो putty होगी वो दिखने में एकदम लाजवाब दिखेगी, उसके ऊपर जो कलर आएगा वो एकदम मस्त दिखेगा। तो आप अपने घर के लिए putty कब लगवा रहे हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए, और आपके कोई सवाल है तो भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो कैसे चलेगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। ये वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए, और बहुत ज्यादा ही अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। तो मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।